का क्रय। जब एक बिजनेस किसी दूसरे बिजनेस को परचेज कर लेता है तो उसको बोलते हैं acquisition of a business. For example के लिए हमारा यहां पर है, एग्जाम्पल के लिए कह रहा हूं मैं आपको, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए यहां पर है एक ए लिमिटेड, कौन है? ए लिमिटेड, ठीक है, और यहां है एक बी लिमिटेड। जो ए लिमिटेड है वो परचेज कर लेती है किसको? बी लिमिटेड के बिजनेस को, बी लिमिटेड को परचेज कर लेती है। तो ये कौन हो गई? ये परचेजर हो गई, क्रेता, खरीदने वाली, ये परचेजर कंपनी हो गई। और ये कौन सी हो गई? ये हो गई सेलर कंपनी, यानी कि विक्रेता, बिकने वाली कंपनी। तो ए लिमिटेड जो है वो क्या कर रही है? बी लिमिटेड के बिजनेस को खरीद रही है। अब बिजनेस को खरीदेगी तो क्या क्या चीजें आएगी? तो बी लिमिटेड जो है, हाँ, उसके पास में एसेट्स होगी, यस। बी लिमिटेड के पास में लायबिलिटीज भी होगी, यस। तो अब वो बी लिमिटेड की सारी की सारी एसेट और लायबिलिटी किसकी हो जाएगी? ए लिमिटेड की हो जाएगी। यानी कि बी लिमिटेड पूरी तरीके से इसमें समा जाएगी ए लिमिटेड के अंदर। Acquisition of business हो गया, ए लिमिटेड ने बी के बिजनेस को एक्वायर कर लिया, उसकी सारी एसेट लायबिलिटी को ले लिया। लेकिन बी लिमिटेड के जो ओनर होंगे वो ऐसे ही एसेट और लायबिलिटी दे देंगे। मैं आपसे आपका बिजनेस अगर खरीदना चाहूं, मान लेते हैं आपका कोई बिजनेस है, आपकी दुकान है, उसके अंदर सामान है, कुछ लायबिलिटीज है, कुछ एसेट्स है, मैं आपकी पूरी दुकान को एक्वायर करना चाहता हूं, मैं उसको खरीदना चाहता हूं, तो क्या मुझे आप ऐसे ही दे देंगे? नहीं, इसके बदले में आप मुझसे क्या लेंगे? पैसा। तो उस पैसे को बोलते हैं, बदले में जो यहां से जाएगा उसको बोलते हैं परचेज कंसीडरेशन, यानी कि क्रय प्रतिफल। क्या बोलते हैं? क्रय प्रतिफल। शॉर्ट में आप इसको क्या बोल सकते हैं? पीसी। अब पीसी का मतलब प्रियंका चोपड़ा नहीं है, पीसी का मतलब परचेज कंसीडरेशन, क्रय प्रतिफल। जो ये एसेट और लायबिलिटी ले रहे हैं, बी लिमिटेड का पूरा हमने बिजनेस एक्वायर किया है, तो उसको बदले में जो हम पेमेंट कर रहे हैं उस पेमेंट को बोलते हैं परचेज कंसीडरेशन। उसके बाद में ये आ गया समझ में। अब हम क्या करेंगे, इसकी बुक्स में भी जनरल एंट्री करनी है। हम तो कौन ठहरे, हम तो ठहरे परदेसी, मतलब हम तो ठहरे अकाउंटेंट, तो हमको जो है इसकी बुक्स में भी जनरल एंट्री करनी है और इसकी बुक्स में भी। अगर हम इस कंपनी के अकाउंटेंट है तो इसकी बुक्स में जनरल एंट्री करेंगे, इस कंपनी के अकाउंटेंट है तो इस कंपनी की बुक्स में हम जनरल एंट्री करेंगे, जिस भी कंपनी के अकाउंटेंट है उसकी कंपनी में हम जनरल एंट्री करेंगे। तो हमको तो दोनों की कंपनी में जनरल एंट्री करनी आनी चाहिए, इसीलिए हम यहां पर भी करेंगे, जनरल एंट्री करेंगे in the books of परचेजर, यहां पर भी हम क्या करेंगे, जर्नल एंट्री। ओके, और इसकी बुक्स में भी हम क्या करेंगे, जर्नल एंट्री। लेकिन इन जर्नल एंट्रीज को करने से पहले हमको डिसाइड करना पड़ेगा कि परचेज कंसीडरेशन जो है उसको कैलकुलेट कैसे करें। How to calculate purchase consideration, क्रय प्रतिफल की गणना कैसे करें। तो परचेज कंसीडरेशन कैसे कैलकुलेट करें, आइए परचेज कंसीडरेशन आपको कैलकुलेट करना है, हाँ बिल्कुल करना है। तो कुछ तरीके हैं इसके, मेथड्स हैं, इसको हम मेथड्स बोल सकते हैं। Yes, methods of PC, purchase consideration calculate करने के मेथड तीन तरीके के मेथड हो सकते हैं। फर्स्ट आता है net asset method. Net asset method Hindi में बेटा इसको बोलते हैं शुद्ध संपत्ति या शुद्ध मूल्य के आधार पर, on the basis of net worth, शुद्ध संपत्ति विधि भी बोल सकते हैं आप। ये सबसे फर्स्ट है। सेकंड नंबर जो है वो है on the basis of number of shares and debentures given to seller company. जो कंपनी बिक रही है उस कंपनी को हम कितने शेयर्स और डिबेंचर दे रहे हैं। ओके, ये मेथड अभी बताऊंगा। थर्ड नंबर है जो मेथड, उसके अंदर आता है लमसम मेथड बोल सकते हैं, लमसम पेमेंट मेथड, यानी कि आप एक मुश्त कितना भुगतान कर रहे हैं। हो सकते हैं आप पूरा को पूरा कैश ही पेमेंट कर रहे हो। अगर लमसम मेथड लगता है तो इस केस के अंदर अधिकतर पीसी जो है वो क्वेश्चन में गिवन होता है, है ना, गिवन इन क्वेश्चन, क्वेश्चन में प्रश्न में दे रखा होता है आपको।
अब सबसे पहले हम आ जाते हैं नेट एसेट मेथड पर, एक एक करके हम समझते हैं। नेट एसेट मेथड, शुद्ध संपत्ति विधि। इसमें हमको क्या करना है, सबसे पहले आपको एसेट्स ले लेनी है, assets of, assets of seller company, जो कंपनी बिक रही है उसकी सारी एसेट्स ले लो। इसको मैं इस तरीके से अच्छे से लिखा देता हूं, चलो। या फिर देखो, संपत्तियां जब हम लेते हैं ना तो बुक वैल्यू पे नहीं लेते हैं, ये थोड़ी सी बात ध्यान रखनी है, ठीक है। तो एसेट्स ऑफ सेलर, जो कंपनी बिक गई है उस कंपनी की क्या ले लो, एसेट्स ले लो। एसेट्स हमको कैसी लेनी है, वैल्यूड, मतलब उसका वैल्यूएशन आफ्टर वैल्यूएशन लिख सकते हैं, है ना, उसका आफ्टर वैल्यूएशन, पूरा वैल्यूएशन करने के बाद में, उसकी मार्केट वैल्यू वगैरह पता करने के बाद में, आफ्टर वैल्यूएशन, सभी संपत्तियों का मूल्यांकन करने के बाद में हम सारी एसेट ले लेंगे और उसमें पे कर देंगे लायबिलिटीज। ये लायबिलिटीज अधिकतर जो होती है एक्सटर्नल लायबिलिटीज होती है, इंटरनल नहीं होती, मतलब शेयर होल्डर नहीं लेना आपको, एक्सटर्नल लायबिलिटी लेनी होती है। इंटरनल और एक्सटर्नल दो तरह की लायबिलिटी होती है ना, शेयर होल्डर को तो हम पेमेंट करेंगे जो बचेगा, ठीक है। और ये लायबिलिटी भी किसकी लेनी है, सेलर कंपनी की, जो कंपनी बिक रही है उसकी। फिर यहां जो अमाउंट आएगा उसको हम बोल देते हैं परचेज कंसिडरेशन। अभी न्यूमेरिकल एक करके बताऊंगा मैं आपको, उसको क्या बोलते हैं, परचेज कंसिडरेशन। एसेट और लायबिलिटी जब हम लेते हैं तो हमको उन एसेट और लायबिलिटी का वैल्यूएशन क्वेश्चन में दे रखा होता है, तो हम उस वैल्यूएशन के बेसिस पर हम लेते हैं। अगर उसका मूल्यांकन नहीं दे रखा है, न्यू वैल्यूड मूल्य नहीं दे रखा है, तो फिर हम बुक वैल्यू ले लेंगे। बुक वैल्यू मतलब जो आ, बैलेंस शीट में दिखाई हुई है वही वैल्यू ले लेंगे हम। ओके, अभी एक न्यूमेरिकल करूंगा तो मैं बताऊंगा, वरना इसलिए मैं अभी यहाँ पर डेटा नहीं लिख रहा हूं, ठीक है, हाथों हाथ ही मैं आपको न्यूमेरिकल कराऊंगा। इस मेथड के अंदर ये होता है कि जो सेलर कंपनी है, हाँ, उसके जो शेयर होल्डर्स, उसके जो डिबेंचर होल्डर्स, हाँ, उनको आप क्या पे कर रहे हो। जैसे यहां जो परचेजर कंपनी होती है ना, वो परचेजर कंपनी पे करती है इनको। क्या कई बार पुरानी कंपनी के शेयर होल्डर को कंपनी पैसा ना दे करके, पैसा ना दे करके क्या दे देती है, जो नई वाली कंपनी है वो अपने शेयर्स दे देती है। जैसे हमारे केस में ए लिमिटेड और बी लिमिटेड, तो बी लिमिटेड के जितने भी शेयर होल्डर्स हैं उनको हमने क्या दे दिए, ए लिमिटेड के शेयर्स दे दिए। ए लिमिटेड के क्या दे दिए, शेयर्स दे दिए। जितने भी बी लिमिटेड के डिबेंचर होल्डर्स हैं उनको न्यू डिबेंचर दे दिए। तो ये शेयर्स और डिबेंचर की जो वैल्यू होगी कितने दे रही हैं, वही हम क्या कर देंगे, उसी को हम क्या मान लेंगे, परचेज कंसिडरेशन यानी कि पीसी। और लमसम पेमेंट मेथड जो है इसमें मैंने आपको बताई दिया, इसमें आपको क्वेश्चन में गिवन होता है कि परचेज कंसिडरेशन कितना है, अमाउंट के अंदर पैसा पे किया। तो इस तरीके से हमको सबसे पहले जनरल एंट्री करने से भी पहले हमें क्या निकालना पड़ेगा, परचेज कंसिडरेशन। तो उसी से रिलेटेड मैं आपको क्वेश्चन अभी करवा रहा हूं, एक बार आप फटाफट से रिप्लाई कर दो, ठीक है, फिर हम आगे बढ़ते हैं। Please reply fast.